इस वीडियो इसको स्पॉंसर्ट बाई अपुदय पाइल्स हॉस्पिटल जैन क्लब भारतिय जैन सगटना के सन्यूग तत्वधार में स्वर्गे मनुहालाल लड़ा के पूर्णिय स्वरती में न्यू एरा हॉस्पिटल लकडगर नाकूर में पूर्णिवरत नीशुल्ख प्लास्टिक सरजरी शिबिर का आयोजन किया जा रहा है ऐसे जानकारी पत्रकार परिशत में जैन कलब दुवारा दी गई है हर वर्ष लगबग इस शिबिर में 500 से 700 मरीज इसका लाब लेते हैं लगबग 1500 सरजरी कर मरीजों को लाब बांति किया जाता है नामी डॉक्टर सरजरी करेंगे मित्रों ये बच्चों के लिए विशेश निशुल्ख प्लास्टिक सरजरी कैम नागपूर में प्रतिवर्ष जैन कलब भारतिय जैन संगटना और निउएरा हॉस्पिटल के सेयुक्त ततोधान में आयोजित किया जाता है इस वर्ष भी 9 और 10 जनवरी को नागपूर के निउएरा हॉस्पिटल लकडगंज में ये शिवीर का आयोजन किया जा रहा है जो डॉक्टर है वो विशेश रूप से अमेरिका से यहां से आ रहे हैं वो भी निशुलक अपनी सेवा यहां पर देते हैं 9 और 10 जनवरी को नागपूर के निउएरा हॉस्पिटल में ये बच्चों का सरजरी कैम्प है जो क्लेफ लिप और क्लेफ पैलेट से ग्रसित बच्चे हैं उनकी सरजरी की जाएंगी सरजरी करने के बाद में उनको वहाँ पर रहने का उनके दवाईयों का और उनके रिलेटिव के खाने पीने और रहने की वेवस्था संस्था के द्वारा निशुलक की जाएंगी यह कैम्प अपने आप में विशेश इसलिए भी वन जाता है कि यह कैम्प में जितने बच्चे ऑपरेशन कराएंगे उसके बाद वो पूरनता ठीक हो जाते हैं जो उनके होट कटे फटे होते हैं जिसके वज़े से उनने काफी परेशानी होती है इसको लों में दाखिला न मौका नहीं मिलता है और एक सोशल स्टिग्मा पूरे फैमिली को इसके पीछे लग जाता है उससे हम मुक्त करा सकते हैं एक छोटी सी सर्जरी के लिए तो ज़्यादा से ज़्यादा इसका प्रसार हो ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसमें आए हम विधर्प के 36 गड़के और रेजिस्टेशन का इसका प्रोसेस बहुत सिंपल है इसमें हमने हमारे फोन नमबर से हैं उसके फोन करके भी रेजिस्टेशन करा सकते हैं और एक नमबर हमने यहाँ पर विशेश लाँज किया है 9649934500 ये इस पर मिस्कॉल करने से अटोमेटिकली रेजिस्टेशन हो जाता है उसके बाद हम उनसे कॉंटेक करकर उनको सारी डिटेल बता देते हैं एक बार अगर यह कैम्प हो जाए तो अगर बच्चा इस स्थिति में हमारे पास आता है तो सरजरी करने के बाद में उसकी स्थिति वापस से पूर्णता नॉर्मल और करीब करीब नॉर्मल जिससे वो बच्चा जो बिमारी होती है जिसको क्लेफ लिफ्ट या क्लेफ पैलेट बोलते हैं उससे वो सदा के लिए मुक्त हो जाता है तो इस तरीके का विशेश कैम्प नाकपुर में नौ और दस जनवरी को आयोजिन किया जा रहा है यह छटवा कैम्प है अभी तक हमन करीब करीब पांच हजार बच्चों को इस बिमारी से मुक्ति दिला दिया है और आने वाले समय में या और भी हमारे साथ जुड़के बच्चे लोग इसका लाब ले सकते हैं तो आप सभी के माध्यम से मैं अपील करना चाहूंगा कि जो भी इस कैम का लाब लेना चाहे वो चीफ बवासिर की है बवासिर फिशर भगंदर पाइलोनियल साइंस का आईरुवेद तथा आधुनिक लेजर से उपचार कॉल या विजिट करें www.pilesfistulacure.com